Hello friends, welcome to our YouTube channel. एक बहुत ही अच्छी वैकेंसी आई है एग्रीकल्चर स्टूडेंट्स के लिए। ये भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान में के अंतर्गत है। तो आप लोग यहाँ से देख सकते हैं, इसको अप्लाई भी कर सकते हैं। तो टोटल 641 वैकेंसी है, जिसमें हर कैटेगरी का अलग अलग है। तो आपको इसमें हर कैटेगरी वाइज भी फ़ायदा मिलेगा और आप देख सकते हैं, अभी मैं आपको नीचे दिखाऊंगा टोटल वैकेंसीज कितनी है या कैटेगरी वाइज कितनी है। तो ये देख सकते हैं, बहुत ही अच्छी पोस्ट है, एक technician की पोस्ट है ये। और तो इसकी क्वालिफ़िकेशन क्या होगी, एज फैक्टर क्या होगा और कितनी, कौन सी क्राइटेरिया इनको रिक्वायर्ड है, तो ये सारी बातें मैं आपको बताऊंगा। तो आगे इसमें देखिए आप, थोड़ा सा लेट हो गया इस वैकेंसी के के ऊपर वीडियो डालने में। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जो ये सबमिशन है ऑनलाइन एप्लीकेशन का, इसका जो आवेदन है ये 18 दिसंबर से स्टार्ट है आपका, 18 दिसंबर 2021 से। और इसका जो लास्ट डेट है अप्लाई करने का वो 10 जनवरी 2022 है। आज ही इसकी लास्ट डेट है, तो आप लोग एक बार अप्लाई कर सकते हैं। थोड़ा लेट हो गया मुझे, बट ये वैकेंसी अच्छी है इसलिए आप लोगों के लिए मैं डाल रहा हूँ इसको, ठीक है। तो आज आप लोग इसको अप्लाई कर दीजिए किसी भी कीमत पे। टोटल वैकेंसीज जैसा कि मैंने आपको बताया कि 641 हैं, जिसमें जनरल की दो सौ छियासी हैं, ई डब्ल्यू एस की इकसठ हैं, एस सी की तिरानवे है, एस टी की अड़सठ है और ओ बी सी की एक सौ तैंतीस वैकेंसी है, ठीक है। एक्स सर्विसमैन की आठ वैकेंसी है और जो डिसेबिलिटीज़ वाले पर्सन हैं उनकी छः वैकेंसी है। तो टोटल छः सौ इकतालीस वैकेंसी इसमें है। तो ये बहुत ही अच्छी वैकेंसी है। और क्वालिफ़िकेशन जो है इसकी <coughs> सॉरी, जो इसेंशियल क्वालिफ़िकेशन है ये आपकी मैट्रिकुलेशन है, मतलब आप हाईस्कूल पास होने चाहिए, ठीक है। तो इसको आप डाल सकते हैं। बहुत ही, और सबसे बड़ी बात है कि इन्होंने लिख रखा है कि जब आप हाई स्कूल का परसेंटेज डालेंगे तो डेसिमल के बाद, दशमलव के बाद दो अंक और आप डालेंगे उसको। मीन्स जैसे इन्होंने एग्जांपल दे रखा है कि 59.99% मतलब आप एक राउंड फिगर नहीं डाल देंगे कि आपका 59.99% है तो उसको आपने 60% लिख दिया, तो ऐसे आपको नहीं लिखना है। आपको जो है एग्जैक्ट वही दशमलव के दो अंक तक डालना है, ठीक है। तो ये हाई स्कूल हो गया इसका। बाकी सिटीज़ आपको मिल जाएगी जो है इसमें कि कहाँ पे जो है आपका ये एग्ज़ामिनेशन होने वाला है। और आपका ये एग्ज़ाम जो होगा ये ऑनलाइन होगा, कंप्यूटर बेस्ड है, तो ये आपका एग्ज़ाम ऑनलाइन होगा और आपको सिटीज़ मिलेंगी। अभी मैं आपको दिखा दूंगा कि आपके स्टेट में कितनी कितनी सिटी में आपका एग्ज़ाम ये हो सकता है। दूसरा आते हैं एज लिमिट। तो एज लिमिट इन्होंने मिनिमम 18 साल रखी है और मैक्सिमम 30 साल रखी है। तो 18 से 30 के बाद बीच में अगर आप हैं तो आप इसको भर सकते हैं। बहुत ही अच्छी वैकेंसी है। और दूसरा इन्होंने दे रखा है कि अगर आप आई सी आर के थ्रू कहीं काम कर रहे हैं, तो उसके एम्प्लॉई हैं, तो आप अट्ठावन साल के भी हैं तब भी आप भर सकते हैं इसको।
नेक्स्ट है आपका, तो बहुत ही अच्छी वैकेंसी है। बाकी इसमें रिजर्वेशन का आपको फ़ायदा मिलेगा। ई डब्ल्यू एस अगर आपके पास है तो वो भी आप सर्टिफिकेट इसमें लगा सकते हैं। और दोस्तों बहुत ही अच्छी वैकेंसी है ये, आपको मैं बता दूँ। बाकी आप फ़ीस दे सक देख सकते हैं यहाँ से। जनरल ई डब्ल्यू एस दोनों कैंडिडेट के लिए सात सौ रुपये फ़ीस है। एग्जामिनेशन फ़ीस सात सौ रुपये है, रजिस्ट्रेशन की तीन सौ रुपये है, तो टोटल हज़ार रुपये फ़ीस है इसकी जनरल और ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट के लिए। बाकी वीमन के लिए और ओ बी सी के लिए, एस सी एस टी के लिए टोटल तीन सौ रुपये फ़ीस है। मतलब एग्जामिनेशन फ़ीस नहीं है, सिर्फ रजिस्ट्रेशन फ़ीस तीन सौ रुपये है। तो जनरल और ई डब्ल्यू एस वालों के लिए टोटल थाउजेंड रुपये फ़ीस है और बाकी कैंडिडेट्स के लिए, बाकी जो रिजर्व कैंडिडेट्स हैं उनके लिए तीन सौ रुपये फ़ीस है। ठीक है, जो डिसेबिलिटी वाले हैं यहाँ पे आप देख लीजिए, उनके लिए कोई फ़ीस नहीं है, उनको फ्री रखा गया है पेमेंट से, तो उनके लिए कोई फ़ीस नहीं है। दूसरा ये सी बी टी है, इसमें क्या है आपको इन्होंने दे रखा है कि सौ क्वेश्चन रहेंगे, पर क्वेश्चन पर मार्क का रहेगा, एक क्वेश्चन एक नंबर का रहेगा और आपकी इसमें निगेटिव मार्किंग भी है। अगर एक आपका पॉइंट टू फाइव की निगेटिव मार्किंग है, मतलब वन बाई फोर्थ ही, अगर आपका चार क्वेश्चन गलत होगा तो एक नंबर आपका कटेगा और आपको एक नंबर पे, एक क्वेश्चन पे एक नंबर मिलेगा। और सी बी टी टेस्ट है, मतलब कि ये आपका जो है कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट है। ठीक है, क्वालिफाइंग मार्क जो है रिटर्न की, क्वालिफाइंग मार्क जो है रिटर्न की वो फोर्टी परसेंट है। तो आप जनरल के लिए forty percent, thirty percent S C के लिए, ओ बी सी के लिए और ई डब्ल्यू एस के लिए और twenty five percent S T के लिए। ठीक है, एग्जामिनेशन सिटीज़ जो है आपको ये अप्लाई करना है, आप अप्लाई इसको कर सकते हैं इसकी वेबसाइट पे जाके। ठीक है, ये है इसकी website W W W dot I A R I dot R E S dot in, इस पे जाके आप अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ से आप जाके अप्लाई कीजिए। वो ये मैं फिर से आपको बता रहा हूँ, बहुत अच्छी वैकेंसी है। आपको इसमें टेक्निकल असिस्टेंट टाइप की वैकेंसी है ये, जिसमें आपको technician का रोल मिलेगा और ग्रेड पे भी अच्छा है, प्रमोशन भी अच्छा है इसमें। तो आप जाके यहाँ पे कर सकते हैं, इसको फिल कर सकते हैं। दूसरा आपको सबसे बड़ी बात है कि फ़ोटोग्राफ जो इसमें लगेगी वो आपकी 200 इंटू दो सौ तीस पिक्सल की होनी चाहिए, 50 से 80 के बी के बीच होनी चाहिए और मिनिमम 200 डी पी आई की होनी चाहिए। ठीक है, सिग्नेचर का वही है कि आप ये देखिए, इसने उन्होंने लिख रखा है कि वाइट पेपर पे ब्लैक इंक के थ्रू आप साइन करेंगे और सिर्फ उतना उतना ही पोर्शन आपको स्कैन करके डालना है, जो कि 140 बाई सिक्सटी पिक्सल की होनी चाहिए। ठीक है, और 10 से 30 के बी इससे ज़्यादा नहीं होनी चाहिए।
तो यह हो गया आपका फ़ोटो और साइन का, ठीक है। और नीचे आते हैं, इसमें देख लेते हैं, आपको इसी तरह से इसको अप्लाई करना है, उसी वेबसाइट पे जाके आप अप्लाई कर सकते हैं इसको। और अब बच रहा है सिलेबस, तो ये तो नॉर्मलाइजेशन की प्रक्रिया हो गई, तो आप इसको यहाँ से देख सकते हैं और समझ भी सकते हैं। तो आप कहेंगे तो इसका पीडीएफ जो है नीचे डाल दूंगा मैं, ठीक है। तो ये नॉर्मलाइजेशन का वो हो गया। इन्होंने एक फार्मूला भी आपको बता रखा है यहाँ से कि नॉर्मलाइजेशन का फार्मूला ये इसी हिसाब से नॉर्मलाइजेशन आपका करेंगे, ठीक। टाई ब्रेकिंग रूल भी इन्होंने दे रखा है कि जैसे दो बच्चों का सेम मार्क्स आता है, जैसे किसी ने सौ में अस्सी क्वेश्चन सही कर दिया, आपने भी अस्सी क्वेश्चन सही कर दिया, तो दोनों को किसको ज़्यादा प्रायोरिटी मिलेगी। तो उन्होंने प्रायोरिटी दे रखी है, पहला कि जिसका हाई स्कूल में नंबर ज़्यादा होगा, परसेंटेज जिसके ज़्यादा होंगे उनको पहले प्रायोरिटी मिलेगी आपसे, ठीक है। दूसरा, जो आपके जो है एज में आपसे बड़ा होगा, जिसकी एज आपसे ज़्यादा होगी टाई की कंडीशन में, उसको बेनिफिट मिलेगा इसका, ठीक है। और अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में जिनका जो मेरिट प्रिपेयर होगा उनको आपसे ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा, ठीक है। तो ये तीन टाई के कंडीशन में तीन कंडीशन है जिसमें कि फ़ायदा मिल सकता है आपको। पहला तो हाई स्कूल में आपके मार्क्स ज़्यादा होंगे, तो दूसरा एज आपकी ज़्यादा होगी, तीसरा आपके नाम का अल्फ़ाबेट, तीन के अकॉर्डिंग आपको बेनिफिट मिलेगा। अगर टाई कंडीशन होगी मतलब दोनों का सेम नंबर होगा। तो बाकी ये सब हैं जहाँ पे वैकेंसी है, तो आप इसको मैं डाल दूंगा पीडीएफ, तो आप देख सकते हैं। ये सिटी हो गई आपकी जहाँ पे सेंटर जाना है। तो मैं यूपी की बात करूँ, इसमें हर स्टेट का है, तो यूपी की बात करूँ तो आप देखेंगे ये उत्तर प्रदेश में इसका सेंटर पड़ेगा आपका मेरठ में, आगरा में, अलीगढ़ में, बरेली में, गोरखपुर, झांसी, कानपुर, लखनऊ, मुजफ्फरनगर, प्रयागराज और वाराणसी, इतने जगह पे इसका जो है सेंटर पड़ेगा, ठीक है। ग्यारह जगह आपका यूपी में इसको सेंटर मिल रहा है पेपर देने के लिए। ये आपका सिलेबस है, तो सिलेबस आप देख सकते हैं कि पच्चीस पच्चीस क्वेश्चन के चार आपके सब्जेक्ट आएंगे। पच्चीस नंबर का जीके आएगा, पच्चीस की मैथमेटिक्स आएगी, पच्चीस का साइंस आएगा और पच्चीस का सोशल साइंस आएगा, ठीक है। तो ये आपको एक घंटे और आधे घंटे अलग से दिए जाएंगे, डेढ़ मतलब टोटल आपको डेढ़ घंटे टाइम मिलेंगे, ठीक है, इसके पेपर के लिए। जो एक घंटे का पेपर होगा ये इसमें देखिए आपको बता रखा है इन्होंने, देखिए यहाँ पे जनरल नॉलेज में क्या पूछे जाएंगे, करंट इवेंट्स आपके पूछे जाएंगे, history, culture, geography, economic science, general policy and scientific research, ये सब पूछे जाएंगे जनरल नॉलेज में। मैथमेटिक्स में मैट्रिक लेवल क्वेश्चंस होंगे, number system, fundamental arithmetic operations, algebra, geometry, mensuration, trigonometry and statistical chart.
तो इतने जो है आपके मैथमेटिक्स में पूछे जाएंगे। साइंस में आपके matric level questions on physical and chemical substances, nature and behaviour, world of living, natural phenomena, effects of current and natural resources, तो ये आपके साइंस में पूछे जाएंगे। और सोशल साइंस में मैट्रिक लेवल क्वेश्चन पूछे जाएंगे इंडिया और वर्ल्ड के बेस पे, ठीक है। डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स पूछी जाएगी, economic development and disaster management के बारे में पूछा जाएगा। तो ये आपका सोशल साइंस हो गया। तो ये आपका सिलेबस हो गया जो इसमें पूछा जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन आपके ऑब्जेक्टिव टाइप होंगे, ठीक है। डेढ़ घंटे का आपका ये एग्ज़ाम होगा जिसमें आपको देखना है, ठीक है। फिर इसमें लिखा गया है कि जो सिलेक्टेड कैंडिडेट होंगे उनको एक साल की ट्रेनिंग पे रखा जाएगा, ठीक है। तो उसको ट्रेनिंग करने के बाद जो है, ये ट्रेनिंग के दौरान इनको टेक्निकल ट्रेनिंग कहा जाएगा। उसके बाद इनको परफॉर्मेंस बेस पे प्रमोशन मिलेगा। तो ये हो गया आपका टोटल। इसकी नोटिफिकेशन जो थी उसके बारे में मैंने पूरा बता दिया आपको। तो ये आपकी नोटिफिकेशन हो गई। बाकी इसमें है कि डॉक्यूमेंट कैसे होने चाहिए। तो बहुत ही अच्छी वैकेंसी है, आज लास्ट डेट है, इसको आप जल्दी से जल्दी भर दीजिए। थोड़ा सा, अ, लेट हो गया उसके लिए सॉरी, जो है मैं कहीं और बिजी था इसलिए जो है इसको देख नहीं पाया। तो इसको आप ज़्यादा से ज़्यादा जितना भर सकते हैं जल्दी से जल्दी भर दीजिए, ठीक है। और साइट भी बहुत बिजी नहीं चल रही है क्योंकि लिमिटेड कैंडिडेट्स हैं एग्रीकल्चर में इसको डालने के लिए। तो आप लोगों को बहुत बड़ी बेनिफिट मिलेगी। छः सौ इकतालीस वैकेंसी है, कम नहीं है। तो आप लोग इसको जो है, अ, डाल दीजिए। तो इसको मैं अभी यहाँ पे अटैच कर दूँगा, ठीक है। और ज़्यादा से ज़्यादा मुझे सपोर्ट कीजिए, ऐसे ही वीडियोज़ हम आपके लिए लाते रहेंगे, ठीक है। लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। Thank you.